बाप रे बाप, रेस्ट्री के टिकेट इतनी महंगी, सल्मान खान की होगी जम कर कमाई सल्मान खान इन दिनों रेस्ट्री के प्रमोशन में जोरो शोरो से लगे हुए है लगता है उनकी मेहनत का फायदा उन्हें सीधा बॉक्स ओफिस पर नज़र आने वाला है वैसे तो फिल्म को चलाने के लिए सल्मान खान का नाम ही काफी होता है और ऐसे में इसका पूरा फायदा उठा रहे हैं सल्मान खान अब ये तो वो अच्छे से जानते हैं कि फैन्स उनकी फिल्म के लिए कितने ज़्यादा बेताब है और फिल्म को देखने के लिए कोई भी कीमत देने के लिए तयार है तो आपको बता दू फिल्म रेस्ट्री की एक टिकेट का दाम लगभग 1000 रुपे है वैसे तो अब तक इंडिया में आनलाइन बुकिंग शुरू नहीं हुई है इसलिए अब तक रेस्ट्री की इंडिया के टिकेट के दाम का पता नहीं चला है मगर UAE के टिकेट के दाम से साफ साफ पता चलता है कि सल्मान खान का वुखार सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में चाया हुआ है आपको बता दू, UAE में एक टिकेट का दाम 52.50 द्राम यानि की इंडियन करेंसी में लगभग 1000 रुपे है वैसे तो ये पहली बार नहीं जब बड़ी बड़ी फिल्मों की अडवांस बुकिंग का दाम इतना हो लेकिन सोचने वाली बात ये है कि इंडिया में फिल्म के टिकेट का दाम क्या होने वाला है अब चाहे जो भी हो फैन्स तो अपने भागजान को हर इद की तरह इस इद भी इदी दे कर ही रहेंगे वैसे तो एक और खबर सामने आई है कि सल्मान खान अपने फैन्स के लिए थियेटर बना रहे है जहां वो गरीबों के लिए फ्री में फिल्म रिलीस करेंगे ताकि उनके वो फैन्स उनकी हर फिल्में देख पाए तो इस बारे में आपकी क्या राए है यह हमें जरूर बताए नीचे कमेंट सेक्शन में और हमारे चैनल Bollywoodtition को सब्सक्राइब करें झाल